Hello students, welcome back to my channel. This is Sonia Jain. तो बेटा आज हम करेंगे class 9th की हिंदी की बुक क्षितिज के काव्य खंड में वाख की व्याख्या। ठीक है बेटा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला वाख है, कच्ची रस्से रस्सी कच्चे धागे की खींच रही मैं नाव, जाने कब सुन मेरी पुकार, करे देव भवसागर पार। पानी टपके कच्चे सकोरे, व्यर्थ प्रयास हो रहे मेरे, जी में उठती रह रहे हूँ घर जाने की चाह है घेरे। इसमें जो कवित्री हैं ललित जी, वो क्या क्या कहना चाह रही हैं? वो प्रभु से मिलने की आस में क्या कर रही हैं? अपनी सांसों की डोर के सहारे अपने जीवन रूपी नाव को चला रही हैं और वो प्रभु से मिलने के लिए व्याकुल हो रही हैं, लेकिन उनके सारे प्रयास व्यर्थ हो गए हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है व्याख्या। प्रस्तुत वाक्य में कवित्री ललित ने कहा है कि प्रभु मिलन की आस में मैं अपने जीवन रूपी नाव को कच्ची रस्सी अर्थात सांसों की डोरी के सहारे आगे बढ़ा रही हूँ। नाव को यहाँ पर जीवन से तुलना की गई है। नाव कैसी? हमारे जीवन रूपी नाव, और कच्चे धागे की यानी कि सांसों की डोर के आगे, सांसों की डोरी, सांसों की डोरी के सहारे वो आगे बढ़ा रही हूँ। तो देखो बेटा, जीवन जो है सांसों से ही चलता है। अगर सांस ही नहीं आएगी तो जीवन हमारा खत्म हो जाएगा। ठीक है, प्रभु न जाने कब मेरी पुकार सुनेंगे और मुझे इस भवसागर से पार करेंगे। मिट्टी से बने इस शरीर रूपी कच्चे सकोरे से निरंतर पानी टपक रहा है। मतलब इस शरीर को कच्चे सकोरे से तुलना की गई है। जैसे कच्चे सकोरे में हम पानी भर देते हैं और फिर उसमें से नीचे टप टप करके पानी निकलना शुरू होता है, जैसे एक एक बूंद करके पानी निकलता है। इसी तरीके से हमारा शरीर है जो कच्ची मिट्टी से बना हुआ है, ठीक है, तो उसमें से भी एक एक बूंद करके पानी बह रहा है, खराब हो रहा है, व्यर्थ हो रहा है। कैसे हो रहा है? हमारी उम्र एक एक दिन करके घटती जा रही है। ठीक है, तो ये कह रही है कवित्री कि मिट्टी से बने इस शरीर रूपी कच्चे सकोरे से निरंतर पानी टपक रहा है, अर्थात एक एक दिन करके उम्र घटती जा रही है। प्रभु मिलन के लिए किए गए अब तक के सारे प्रयास व्यर्थ हो चुके हैं। मेरी आत्मा परमात्मा से मिलने को व्याकुल हो रही है। बार बार असफलता के कारण मेरे मन में गलानी हो रही है। मतलब वो प्रभु से मिलने के लिए व्याकुल हो रही हैं, लेकिन असफल हो रही हैं, जिसकी वजह से उन्हें गलानी हो रही है। अगला वाक्य है, खा खा कर कुछ पाएगा नहीं, ना खाकर बनेगा अहंकारी, सम खा तभी होगा संभावी, खुलेगी सांकल बंद द्वार की। तो इसमें ललित जी क्या कहना चाह रही हैं? इन पंक्तियों में कवित्री ने जीवन में संतुलन के महत्व को स्पष्ट करते हुए कहा है कि यदि मनुष्य अपने जीवन में सिर्फ उपभोग करने की लालसा रखेगा तो वो कुछ हासिल नहीं कर पाएगा और वह प्रतिदिन स्वार्थी बन, बनता जाएगा। और यदि वह सारे उपभोग का त्याग कर त्यागी बन जाएगा तो उसके मन में त्यागी होने का अहंकार पैदा हो जाएगा और वह अहंकारी बन जाएगा।
तो बेटा क्या कहने का मतलब है कि जीवन में संतुलन होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम सब कुछ खाते जा रहे हैं, भोग उपभोग की वस्तु का बस वो करते जा रहे हैं। लेकिन अगर ऐसे करेंगे तो हम स्वार्थी बन रहे हैं। लेकिन अगर हम सारी भोग उपभोग की वस्तुओं का त्याग कर दें तो हमारे मन में क्या आएगा कि हम तो त्यागी हैं, हमने तो इन सब चीज़ों को छोड़ कर रखा है, तो एक अहंकार आ जाएगा। तो जीवन में संतुलन होना चाहिए, ना तो हमें सब चीज़ों का त्याग करना चाहिए, ना ही हमें ये होना चाहिए कि हम लगातार भोग उपभोग वस्तुओं भोग उपभोग की वस्तुओं का निरंतर ग्रहण करते रहें। तो ग्रहण भी नहीं करना और त्याग भी नहीं, तो इन दोनों के बीच में एक सामंजस्य बिठाना है, उनके बीच में एक संतुलन होना चाहिए, ठीक है। इसलिए कवित्री ने बीच का रास्ता सुझाते हुए कहा है कि हमें भोग करना चाहिए किंतु ना के बराबर, और त्याग भी अवश्य करना चाहिए किंतु सीमा से परे नहीं, ठीक है। तो भोग भी करना चाहिए लेकिन ना के बराबर, और त्याग भी करना चाहिए लेकिन सीमा से हटकर नहीं। तात्पर्य यह है कि हमें त्याग त्यागपूर्वक भोग करना चाहिए, अर्थात भोग और त्याग के बीच में समानता रखनी चाहिए। इस समानता के कारण हमारे अंदर समभाव उत्पन्न होगा, हमारे हृदय में उदारता आएगी और हम अपने पराये से ऊपर उठकर अपने हृदय का द्वार समस्त संसार के लिए खोलेंगे। अगला वाक्य है, आई सीधी राह से गई ना सीधी राह, सूक्ष्म सेतु पर खड़ी थी बीत गया दिन आह, जब टटोली कोड़ी ना पाई माझी को दू क्या उतराई। इसमें कवित्री ललित जी कहना चाह रही है आई सीधी राह से, मतलब जब कोई भी प्राणी पैदा होता है तो उसमें छल कपट द्वेष कोई भाव नहीं होते, लेकिन धीरे धीरे ये सब भावनाएं उसके अंदर आती चली जाती हैं, ठीक है। तो अब कवित्री जो है वो कह रही है कि आई सीधी राह से, मतलब उस समय जब वो पैदा हुई, जब बच्ची थी, तो उनके अंदर कोई ऐसे द्वेष की भावना या लालसा या कोई चीज़ नहीं थी, ठीक है ना। लेकिन जैसे जैसे बड़ी होती गई, अब वो अब उनके अंदर ये सब चीज़ों चीज़ें समावेश हो गया इन चीज़ों का, ठीक है। अब तो लेकिन जब वो ऐसे इस इस परिस्थिति में है कि मतलब मृत्यु के निकट है, तो उन्होंने देखा कि अब मैंने क्या क्या कर लिया अपने जीवन में, क्या क्या मैंने पुण्य कर्म किए हैं, क्या क्या मैंने ऐसा काम किए हैं। तो उसने देखा तो कह रही हैं कि मेरी जेब में कुछ भी नहीं था, तो मैं मांझी को क्या उतराई दूं कि प्रभु जब मुझे लेने आएंगे तो वो मुझसे पूछेंगे कि तुमने क्या क्या काम किए हैं, पुण्य कर्म कौन से किए हैं, तो मेरे पास कुछ भी नहीं है बताने को। तो देख लेते हैं इसकी व्याख्या। अपनी इन पंक्तियों में कवित्री ने मनुष्य द्वारा ईश्वर प्राप्ति के लिए किए जाने वाले प्रयासों पर कड़ा प्रहार किया है। यहाँ कवित्री यह कहना चाहती है कि अपने जीवन की शुरुआत में उन्होंने ईश्वर की प्राप्ति के लिए शुरुआत तो की, लेकिन उन्हें बाद में उन्हें यह समझ नहीं आया कि कौन सा मार्ग सही है और कौन सा मार्ग गलत, ठीक है। इसलिए वे राह भटक गई, अर्थात संसार के आडंबरों में बह गई। यहाँ पर रास्ता भटकने से क्या मतलब है कि वो जैसे होता है ना, कि प्रभु भक्ति के लिए जैसे वो होता है ना भाई जाग ज, पूरी पूरी रात मतलब जागरण करना, तपस्या में लगे रहना, लीन रहना, संसार से कोई मतलब नहीं है, ठीक है, तो ये सब चीज़ें, तो वो इस रास्ते पे आ गई। तो समाज में प्रभु भक्ति के लिए अपनाए जाने वाले तरीके जैसे कुंडली फेरना, जागरण करना, जप करना इत्यादि, परंतु ये सब करने के बाद भी उनका परमात्मा से मिलन नहीं हुआ। जब तक उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ तब तक उनके जीवन की संध्या हो चुकी थी, अर्थात अब मृत्यु की घड़ी निकट आ चुकी थी। अब कुछ और करने का समय शेष नहीं था। जब उन्होंने अपने जीवन का लेखा जोखा किया तो पाया कि उनके पास तो कुछ भी नहीं है, उनकी हालत तो किसी कंगाल की तरह है। उन्हें तो अब यह डर लग रहा है कि जब वे भाव भवसागर रूपी समाज को पार करके ईश्वर के पास जाएंगी तो परमात्मा को क्या जवाब देंगी, क्योंकि उन्होंने तो हठ योग में ही अपनी पूरी जिंदगी बिता दी। हठ योग मतलब जैसे होता है ना सन्यासी बन के एक ही जगह पर तपस्या में लीन रहना, उस तरीके से। अपनी अवस्था पर उन्हें भारी अफसोस हो रहा है कि इतना हठ योग किया, इतना सब कुछ करने के बाद भी उनका परमात्मा से मिलन नहीं हुआ। अब तो जीवन की संध्या हो गई है, अब उनके मतलब ऐसा कुछ है नहीं कि वो प्रभु से मिल मिलने के लिए आए भी है, तो अगर प्रभु पूछेंगे भी था कि तुमने क्या क्या पुण्य कर्म किए, क्योंकि उन्होंने तो जीवन हठ योग में ही निकाल दिया कि पुण्य कर्म तो कोई किए नहीं, तो वो क्या जवाब देंगी। तो इसी अवस्था पर उन्हें भारी अफसोस हो रहा है। अगला है वाक, थल थल में बसता है शिव ही, भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान, ज्ञानी तो ज्ञानी है तो स्वयं को जान, यही है साहिब से पहचान। इसमें कवित्री हमें हिंदू मुसलमान जो आ, समाज में वो चल रहे हैं, भेदभाव चलते हैं, उसका बहिष्कार करने का संदेश दे रही हैं कि अगर कोई ज्ञानी है तो वो स्वयं को जाने, क्योंकि जो ईश्वर है, जो शिव है, शिव मतलब ईश्वर जो है वो सब जगह है, ईश्वर हमारे अंदर भी है, ठीक है। तो अगर कोई ज्ञानी है तो वो स्वयं को जानेगा, ठीक है। तो देखते हैं अपनी इन पंक्तियों में कवित्री हमें भेदभाव, हिंदू मुसलमान इत्यादि समाज में व्याप्त बुराइयों का बहिष्कार करने का संदेश दे रही हैं। उनके अनुसार शिव यानी कि ईश्वर हर जगह बसा हुआ है, चाहे वह जल हो या आकाश या फिर धरती हो या प्राणी, यहाँ तक कि हमारे अंदर भी ईश्वर बसा हुआ है। वह किसी व्यक्ति को ऊंच नीच भेदभाव की दृष्टि से नहीं देखता, बल्कि वह हिंदू मुसलमान को एक ही नज़र से देखता है। मतलब ईश्वर हमें यह नहीं देखता कि भाई तू हिंदू है, तू मुसलमान है, मैं तेरे पास जाऊं, मैं तेरे पास ना आऊं, ऐसा नहीं है। ईश्वर तो हम सबको एक दृष्टि से ही देखता है, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, किसी भी धर्म का हो।
उनके अनुसार ईश्वर की प्राप्ति के लिए सबसे पहले हमें आत्मज्ञान करना ज़रूरी है, क्योंकि इसी से ही हम ईश्वर की प्राप्ति कर सकते हैं। ईश्वर हमारे अंदर आत्मा में बसे हुए हैं, मतलब हम सबके अंदर आत्मा के अंदर क्या है, ईश्वर समाये हुए हैं। इसलिए कवित्री ज्ञानी पुरुषों से कह रही है कि अगर तुम ज्ञानी हो तो स्वयं को पहचानो, क्योंकि आत्मज्ञान ही एकमात्र उपाय है जिससे हम परमात्मा को समझ सकते हैं और उन्हें पहचान सकते हैं। ठीक है बेटा, तो यहाँ पर ये हमारे चारों वाक्य कंप्लीट होते हैं। यहाँ नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So stay tuned for more videos. Till then bye bye.